Hello मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, हम बात करेंगे कि आप लोगों के जीवन में दिसंबर का महीना किस प्रकार से रहेगा, आपके व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपके स्वास्थ्य के बारे में आपको बताएंगे। इसी के साथ आप लोगों को किस आदमी का साथ इस महीने छोड़ देना चाहिए और किस आदमी का साथ आपको बर्बाद कर सकता है, आपको किस आदमी से सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की विशेष ज़रूरत रहेगी। आप अपने कर्ज से, अपने आर्थिक तंगियों से, पैसों से जुड़ी समस्याओं से कब तक छुटकारा पा सकते हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी। इसी के साथ आप लोगों को यह भी बताएंगे कि video में बताई जाने वाली जानकारी को, बातों को आप ध्यान से सुनें, बताई जाने वाली बातों को आप समझने का प्रयास करें, तभी हमारे द्वारा कही गई बातों का आपको फ़ायदा होगा। क्योंकि यह video विशेष रूप से तीन टॉपिकों पर फोकस रहेगी, आपका पारिवारिक जीवन, व्यापारिक जीवन और स्वास्थ्य को लेकर तथा नौकरी को लेकर और आपके लव लाइफ को लेकर। इन्हीं तीन चार विषयों पर यह video फोकस रहेगी। इसलिए आप लोगों से विनती करूंगा कि video को पूरा अंत तक अवश्य देखें। उससे पहले माता रानी के जितने भी भक्त इस video को देख रहे हैं, उनसे हमारा विनती है कि आप कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से, सच्चे हृदय के साथ जय माता रानी, माता रानी का जयकारा अवश्य लगाएं। जिनके साथ माता रानी होती हैं, माता रानी का आशीर्वाद होता है, उनका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। इसलिए जय माता दी अवश्य लिखें। माता रानी इस महीने आपके जीवन में चार बड़ा चमत्कार करने वाली हैं और माता रानी के इन्हीं चमत्कारों के कारण आपके जीवन और जिंदगी की रूपरेखा में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है। तो माता रानी के भक्तों से विनती है कि video को पूरा अवश्य देखें। यह video आप लोगों के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है और बेहद ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। इसलिए आपसे विनती है कि video को बिना स्किप किए पूरा अवश्य देखें। उससे पहले video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। इस video को देखने के बाद आप लोगों के होश उड़ जाएंगे। आप लोगों को अपने कानों पर यकीन नहीं होगा कि आप जिस व्यक्ति पर अपने परिवार के सदस्य थे, उन पर जिस व्यक्ति से आप इतना ज़्यादा प्यार करते हैं, इतना ज़्यादा विश्वास करते हैं, उनसे अपनी सारी बातों को शेयर करते हैं, वह आपके इस मौके का फ़ायदा उठा रहा है, वह आपके पीछे षड्यंत्र कर रहा है। उस व्यक्ति की सच्चाई इस video के माध्यम से आपको पता चलेगा और उस व्यक्ति का साथ आपको दिन प्रतिदिन बर्बाद करता आ रहा है और आगे भी करता रहेगा। इसलिए आपको उस व्यक्ति का साथ हमेशा के लिए छोड़ देना होगा। मित्रों, video बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आप देखे होंगे कि आप मेहनत बहुत करते हैं, आप पैसे भी कमाते हैं, लेकिन वह पैसा टिकता नहीं है, मन को शांति नहीं मिलती, भय बना रहता है, डर बना रहता है।
और कई तरह की बातें वह आपको आगे video में पता चलेगी, इसलिए video को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि पिछले कई दिनों से और कई महीनों से आप उनके साथ अपनी सारी बातों को शेयर करते थे, चाहे आपका कोई भी परेशानी हो, कोई भी अच्छी बातें, कोई भी सीक्रेट बातें हों, या फिर कोई व्यावसायिक, व्यापारिक, करियर, लव लाइफ से जुड़ी किसी भी प्रकार की कोई भी समस्याएं हों, पैसों से जुड़ी आर्थिक तंगियां हों, या फिर आपके निजी जीवन में कोई खुशखबरी अगर चल रही है तो उन्हें भी अपनी बातों को आप उनके साथ शेयर करते थे। परंतु इस महीने उस व्यक्ति की सच्चाई आपके सामने आने वाला है और उस व्यक्ति की सच्चाई को जानकर आपके होश उड़ जाएंगे कि आखिर वह व्यक्ति आपके पीठ पीछे क्या कर रहा था और वह आपसे क्या चाह रहा था। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि आप में एक खूबी है या एक बुराई है, इसे आप जिस तरीके से समझना चाहें आप समझ सकते हैं। क्योंकि अगर कोई व्यक्ति, वो चाहे परिवार का हो, अपना हो या समाज का हो, या फिर कोई व्यक्ति हो, अगर वह इमोशनली तरीके से आपसे बात करे, अगर वह आपको इमोशनली ब्लैकमेल करने की कोशिश करे या फिर आप पर हावी होने की कोशिश करें, जितनी बातों को बढ़ा चढ़ाकर बातें करें, आप उन बातों पर यकीन कर लेते हैं और आप भावनात्मक रूप से खुद को तो परेशान करते ही हैं, खुद तो परेशान होते ही हैं और उनकी बातों को आप यकीन मानकर उनके द्वारा बताए गए सभी प्रवेश पर, सभी राह पर चलने लगते हैं तथा अपनी सारी की सारी बातों को उनके साथ, अपने सारे के सारे दुख तकलीफ़ों को उनके साथ आप शेयर करने लगते हैं, जो कि आपकी अच्छी बातें हैं या बुरी बातें हैं तो यह आपको खुद से डिसाइड करना होगा। परंतु हमारे ख्याल से यह आपकी बुरी और बहुत ही गंदी आदत है, क्योंकि व्यवहार में आपके यह व्यवहार जो है वह आपको आपके जीवन में जो क्रियाकलाप कर रहे हैं उनसे दूर करता है और आपको अपनी बातों को दूसरों के साथ शेयर करने में थोड़ा सा अच्छा भी महसूस होता है। और आप में एक और गंदी आदत है, बुरी आदत है कि अगर आप अगर कोई भावनात्मक रूप से आपको इमोशनल करे, इमोशनल होकर आपसे कुछ बातें करें, आपके खिलाफ हो या आपके साथ हो, फिर भी कोई दूसरी बातों को आप पर फंसे ना फंसाने की कोशिश करें तो आप उन्हीं की बातों में आ जाते हैं, चिकनी चुपड़ी बातों में आ जाते हैं, उन लोगों पर विश्वास कर लेते हैं। आप इमोशनली होकर उन लोगों पर विश्वास कर लेते हैं और वही आप लोगों के साथ विश्वासघात करता है। मैं सच कह रहा हूं या नहीं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर सच कह रहा हूं तो video को आप लाइक कर दीजिएगा, इससे हमें पता चलेगा कि मैं सच बता रहा हूं। और आप अपना सारा काम धाम छोड़कर, आप अपने सारे जीवन की जुड़ी सभी महत्वपूर्ण बातों को छोड़कर उन्हीं की बातों में आ जाते हैं, उन्हीं की परेशानियों को दूर करने में आप लग जाते हैं, जो कि आपका सबसे बुरी आदत है। और लोग इसी का नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश भी करते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि इस आदत को आपको छोड़ना होगा और आपका भावनात्मक और इमोशनल न हुए और इस इमोशनल और भावनात्मक परिवेश को छोड़कर आपको बुद्धि और विवेक और अपने दिमाग का उपयोग करना होगा। आपके हर कार्य में आपकी सहायता करना चाहता है, चाहे वो अच्छा कार्य हो या बुरा। वहीं दूसरा और दूसरा व्यक्ति जो कि आपका हमेशा बुराई ही चाहता है, आपकी अच्छाइयों में भी कोई ना कोई कमी ढूंढ लेता है। हमेशा वो ढूंढता रहता है कि आप कोई ऐसी काम करें जिससे कि आपको हमेशा बात सुनवाने की कोशिश करता है, या फिर आप पर हक जताने की कोशिश करता है, या आपको नीचा दिखाने का प्रयास भी लगातार करते रहते हैं। ऐसे में बुरे व्यक्ति जो होते हैं वो आपको हमेशा नेगेटिव और थोड़ा सा असहाय भी आपको हमेशा महसूस करवाने की कोशिश करते हैं। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप उन बुरे व्यक्तियों को, बुरे व्यक्तियों को पहचान करें और उन बुरे व्यक्तियों को आप किसी भी बातों पर यकीन ना करें। यह जो होते हैं ना, ये लोग ऐसा होते हैं कि आप जितने भी अच्छा काम कर लो, जितने भी आप उनकी भलाई के बारे में सोचो, फिर भी जितनी भी अच्छाई करने का प्रयास करो, वे आपको हमेशा बुरी नज़रों से देखते हैं और हमेशा आपको इरिटेट करने की कोशिश करते हैं। वो आपको हमेशा नीचा दिखाने का प्रयास करते हैं। और आप जितने भी अच्छे कार्य कर लें, उसमें जितने भी आप सफलता को प्राप्त कर लें, उन सफलता में भी कोई ना कोई कमियां, कोई ना कोई ऐसी बातों को ढूंढने का प्रयास करते हैं जो आपको हमेशा हमेशा गलतियां हो जाती हैं। तो ऐसे में आप भावनात्मक होकर नहीं, इमोशनल होकर नहीं, आप बुद्धि का उपयोग करें। स्वतः ही बुद्धि का उपयोग करने से वह व्यक्ति आपसे दूर चला जाएगा, वह व्यक्ति आपके जीवन से दूर हो जाएगा। वहीं लव लाइफ की बात करें तो यह वीडियो मेल और फीमेल दोनों के लिए है। आपको बताना चाहेंगे कि लव लाइफ में भी आप कभी-कभी ऐसा होता है कि आप अपने जीवन साथी पर, जीवन संगनी पर या आप अपने प्रेमी प्रेमिका पर अचानक से आपके मन में संदेह उत्पन्न हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस महीने आपके जीवन साथी का स्वास्थ्य थोड़ा सा खराब हो सकता है और जीवन साथी का स्वास्थ्य खराब होने की वजह से आप उन पर खर्च भी करने पड़ सकते हैं। आर्थिक स्थितियां अभी आपकी थोड़ी सी कमज़ोर रह सकती हैं। आपने कभी-कभी देखा होगा कि आप अपने जीवन साथी को कॉल लगाएं और अगर प्रेमी प्रेमिका को फ़ोन करते हैं, वो आपका फ़ोन रिसीव नहीं कर पाता। ध्यान से सुनिएगा, फ़ोन रिसीव नहीं कर पाता, उसके बाद आपके अंदर गुस्सा उत्पन्न हो जाता है। परंतु आपको गुस्सा करने की वजह उनकी परिस्थितियों को समझना होगा, क्योंकि वह गुस्सा इसलिए आपके मन में होता है क्योंकि उनके प्रति आपका प्रेम है और वह फ़ोन इसलिए नहीं उठा पाते क्योंकि उनकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, वह कुछ काम करते हैं। उनकी जिम्मेदारियों को समझने का प्रयास अवश्य करें। आप गुस्सा ना करें, क्योंकि गुस्सा आपके मन में शक और शंका की भावना को उत्पन्न करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि शक और शंका आपकी स्थितियों को बिगाड़ सकता है, आपका पारिवारिक रिश्तों को बिगाड़ सकता है। इसलिए आपसे विनती है कि आप उन पर शक न करें, ना ही उन पर किसी प्रकार का कोई आरोप प्रत्यारोप करने की कोशिश करें। आपको एक दूसरे का प्यार से हाथ बटाना चाहिए, हाथ मिलाना चाहिए हर कार्य में, और प्यार से पेश आना है। आप दोनों के जीवन साथी के भेद प्यार बड़े प्यार को बढ़ाने की विशेष ज़रूरत रहेगी। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस महीने आपके जीवन में काफ़ी बड़ा संकट दूर होने वाला है, शुभ कार्य करने की प्राप्ति होने वाली है। वहीं अविवाहितों की बात करें तो मित्रों, यह मेल फीमेल दोनों के लिए है। अविवाहितों को, जो लोग अविवाहित हैं, जिनकी विवाह नहीं हुई है, अगर वह विवाह योग्य उम्र के हो चुके हैं तो उनके कई रिश्ते आएंगे और कई रिश्ते नहीं हुए होंगे। आपको बताना चाहेंगे कि आपके रिश्ते न होने के कारण आपके जो सगे संबंधी हैं, जो आपके पुरुष हैं, जो आपके मित्र हैं, आपके परिवार के रिश्तेदार हैं, वो आप पर ऐसे जो है वो कहीं ना कहीं आपको ऐसा फील महसूस करवाने की कोशिश में रहते हैं जैसे आप में ही कोई कमी हो। आपको बताना चाहेंगे वह हमेशा आपकी बुराइयों को देखते हैं। आप जितने भी अच्छे कार्य कर लें वो आपको नहीं देखते हैं। अगर आपका ऐसे में आप लोगों को जो है बहुत ही सतर्क रहना है, बहुत ही ध्यान देना है, ऐसे लोगों की पहचान करनी है, ऐसे लोगों से आपको जितना ज़्यादा हो सके दूरी बना लेना ही आपके लिए आवश्यक रहेगा, क्योंकि ऐसे लोग ना आपके अच्छे समय में साथ होते हैं, ना ही बुरे समय में साथ होते हैं। तो मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो।